दोस्तों Mahindra ने रिसेंटली low budget category के अंदर E alfa mini के नाम से एक Electric Rickshaw को लॉन्च किया है। तो इस वीडियो के अंदर उसका परफॉर्मेंस देखेंगे और क्या हमें ये Electric Rickshaw लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए उसके बारे में जानेंगे। जाने से पहले दोस्तों Shabu Wheels में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर चैनल में पहली बार है तो चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। और कुछ पूछना चाहते हैं Electric Auto Rickshaw के बारे में तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए बिना देरी करते हुए इस Electric Rickshaw के बारे में जानते हैं। दोस्तों अगर हम Mahindra की तरफ से आने वाली E alfa mini के बेसिक स्पेसिफिकेशन देखा जाए तो फ्रंट लुक में तो हमें Mahindra जो रेगुलर Auto Rickshaw के अंदर देता है डिजाइन, वही डिजाइन इसी के अंदर भी मिलता है। दो हेलोजन हेडलैम्प्स, एक वाइपर और बड़ा सा विंड स्क्रीन। इसके अलावा इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो मेटल से बनी हुई बॉडी और चेसी देखने को मिलती है और इसका रूफ टॉप जो है वो रेक्सिन का मिलता है। अगर टायर्स की देखा जाए तो फ्रंट के अंदर हमें 10 इंच के टायर्स दिए गए हैं, लेकिन पीछे के साइड यानी रेयर साइड हमें 12 इंच के टायर्स दिए गए हैं रेंज बढ़ाने के लिए। इसके अलावा भी दोस्तों Mahindra ने इसको e rickshaw कैटेगरी के अंदर लॉन्च किया है तो इसके अंदर सीटिंग कैपेसिटी चार पैसेंजर और एक ड्राइवर सीटिंग कैपेसिटी मिलती है। इसके साथ साथ अगर इस Auto Rickshaw की टॉप स्पीड देखा जाए तो 25 किलोमीटर पर आवर की मिलती है। और इस स्पीड को देने के लिए और इस रिक्शा को चलाने के लिए इसके अंदर BLDC की 1 किलोवाट आवर मोटर दी गई है, जिससे हमें 22 एनएम का टॉर्क भी मिलता है। इस रिक्शा के अंदर अगर ग्रेडेबिलिटी देखा जाए तो लगभग हमें 10 डिग्री का ग्रेडेबिलिटी इस रिक्शा के अंदर देखने को मिलता है। और इसके अलावा इस Auto Rickshaw के अंदर रेंज देखा जाए तो रियल ड्राइविंग रेंज 80 किलोमीटर का बताया गया है कंपनी की तरफ से सिंगल चार्ज पे, लेकिन हमें 60 से 70 के बीच में ही पकड़ के चलते हैं क्योंकि इस Auto Rickshaw के अंदर हमें लीड एसिड की बैटरी दी गई है। लीड एसिड बैटरी बहुत ही जल्दी ड्राई होती है, मतलब जल्दी खत्म होती है, तो उस वजह से रेंज भी बहुत ही कम देखने को मिलता है। अगर हम बैटरी कैपेसिटी की अगर बात की जाए तो 120 एम्प्स की बैटरी इसके अंदर दी गई है और इस बैटरी को चार्ज करने के लिए ऑफबोर्ड चार्जर दिया गया है, जिसको आप घर पे लगा के दो घंटे के अंदर फुल चार्ज कर सकते हो। और इसके अलावा Mahindra की तरफ से ओवरऑल व्हीकल के ऊपर दो साल की वारंटी मिल रही है और बैटरी के ऊपर एक साल की वारंटी दी जा रही है। और इस स्पेसिफिकेशन के साथ इस रिक्शा की एक शोरूम प्राइस डेढ़ लाख के आसपास हो सकती है, कम ज्यादा भी हो सकता है। तो आप अगर कम बजट में एक e rickshaw लेना चाहते हो तो Mahindra E alfa mini को ले सकते हो। अब बात करते हैं क्या e rickshaw को लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। मैं तो नहीं रिकमेंड करूंगा किसी को भी e rickshaw लेने के लिए, क्योंकि इसके अंदर सेफ्टी के नाम पे जीरो सेफ्टी दी जाती है और सब कुछ बेसिक चीजें इसके अंदर दिए जाते हैं। अगर आप मोटर बैटरी देखे जाते हैं तो वो भी रेट्रोफिटिंग करके दिया जाता है, प्रॉपर तरीके से आपको कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। तो आप एक e rickshaw लेने का कंसिडर कर रहे हैं तो बिल्कुल पैसा बर्बाद कहता हूं, क्योंकि e rickshaw के अंदर ज्यादातर लीड एसिड बैटरी दी जाती है, तो लीड एसिड बैटरी बहुत ही जल्द खराब होने के चांसेस होते हैं। उसे भी आप देखते होंगे कंपनी की तरफ से एक साल की वारंटी ही दी जा रही है, इसका मतलब क्या है, ज़्यादा दिन चल नहीं पाएगी। तो इसी वजह से आप अवॉइड कर दीजिए। और इसके अलावा सेफ्टी के मामले पे भी बहुत दिक्कत है। डेढ़ लाख रुपए आप दे रहे हैं, यानी एक शोरूम प्राइस आपको डेढ़ लाख के है तो एक उससे ज़्यादा ही रजिस्ट्रेशन वगैरह मिला के एक लाख सत्तर हज़ार तक तो जाता है आराम से। तो आप एक लाख सत्तर हज़ार दे रहे हैं तो आप एक लाख सत्तर हज़ार दे के जो रियल प्रॉपर तरीके से आने वाली एल्फाई के Auto Rickshaw होते हैं वो Auto Rickshaw ले सकते हैं आप फाइनेंस के अंदर या ईएमआई के अंदर। तो उसमें तो आपको तीन साल की वारंटी मिल जाती है, बेसिक स्टैंडर्ड वारंटी तीन साल की मिल जाती है और सेफ्टी की भी अच्छा होती है और आप ज़्यादा भी रेंज देखने को मिलता है आपको। तो मेरे ओपिनियन में e rickshaw के बदले एल्फाई कैटेगरी के Auto Rickshaw की तरफ जाना बेहतर कहूंगा। वैसे आपका ओपिनियन क्या है दोस्तों, नीचे कमेंट करके जरूर बताना। तो दोस्तों ये था ये छोटी सी video Mahindra E alfa mini के बारे में। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए और अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो चैनल को जरूर Subscribe कर लेना। मिलते हैं एक और Electric Auto Rickshaw के वीडियो में। Until then bye bye and see you soon.